हेलो दोस्तों नेचुरल इंडियन टीबी में आपका स्वागत है तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि इस प्रिकार की फ्लाट हम कैसे अपने घर पर बहुती कम खर्च में आसानी से बना सकते हैं तो देखिए मैंने इस तरह का फ्लाट बनाया है तो अगर आप भी इस तरह का फ्लाट बनाना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको हमारे बनाए हुए फ्लाट आसानी से समझ में आ जाएं तो चलिए हम फ्लाट बनाना एक्स्टार्ट करते हैं तो देखिए यहां पर मैंने ले लिया है एक स्केज जो कि आपको कापी किताब वाले सौब पर मिल जाएंगे या एक स्केज आपको तीन रुपे का मिल जाएगा लेकिन आपके पास अगर पुराना ही है तो आप उससे ही काम चला सकते हैं तो देखिए मैंने इसके आगे वाले भाग को निकाल दिया है आप इसी परकार से निकाल लेजिए और अब इसके अंदर वाले भाग को भी हम निकाल लेंगे दोस्तों फ्लाट को अगर आप किसी सौप पर या आनलाइन खरिते हैं तो वहाँ पर आप से जादे पैसे ले लेते हैं तो इसी लिए हमने सोचा कि अगर हम फ्लाट को भी आपको बता कर दिखा दें तो आप जादे पैसे खर्च करने से बच सकते हैं तो इसी लिए खास कर हमने या वीडियो आपके लिए बनाया है और देखे हमने इसके अंदर वाले भाग को भी निकाल लिया है और हमें इसका कोई काम नहीं है और इसके उपर वाले भाग को हम इसमें लगा देते हैं और अब हमें यहाँ से इसको कट कर लेना है तो देखिए हमारा कट हो गया है आप इसे देख सकते हैं और देखिए इसके अंदर जो छिद्र है हम इसको प्लास्टिक टेप से ढख देंगे ताकि इसके अंदर पानी ना जा पाए तो चलिए इसे भी हम जल्दी जल्दी से ढख लेते हैं और दोस्तों यहां पर देखिए कि हमने इसको प्लास्टिक टेप से ढख दिया है और अब देखिए अब हमें यहां से राउंडिंग कट लगाना है ताकि हमारा धागा इसमें अच्छी पकड बनाए रखे और या सरक कर खुलेना इसलिए हम इसमें राउंडिंग कट करेंगे तो चलिए फटाफट से हम इसको भी कर देते हैं तो देखिए हमने इस पर राउंडिंग कट बना लिया अब हम इस पर धागा बानते हैं तो देखिए हमने इस पर धागा बान लेया अब हम चलते हैं इसकी टेस्टिंग पर तो देखिए किस तरह से हमारा फलाट पानी में तैर रहा है केवल इसका थोड़ा सा भाग ही पानी में है और सभी भाग ऊपर उठा है इसका मतलब हमारा फलाट एकदम सही तरीके से बना है और आप भी इस तरीके से बना सकते हैं बस के वल आप वह लाल बटन और बेल आइकन को दबा कर हमाई सभी वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं और वैसे ही सब चीज़े आप बना सकते हैं जिस परकार से हम बनाते हैं और अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दें और हम मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत